सो हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? Hope you all are doing well. मैं हूं Shama and welcome back to my channel Shama's corner. So friends, मेरा थंबनेल देखकर आपको पता ही चल गया होगा कि आज मैं जिस फाउंडेशन का शेड आपके साथ गाइड करने वाली हूँ वो है Mamaearth का glow serum foundation vitamin C. तो इस फाउंडेशन के मैं सारे के सारे शेड्स आपके साथ गाइड करूंगी इस वीडियो में। तो अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है एंड अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरीके के हेल्पफुल कंटेंट मैं आपके लिए लेकर के आती रहती हूँ। एंड साथ ही में दिए बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि मेरे जितने भी अपकमिंग वीडियोज़ की नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए without any further ado let's get started the video. So चलिए फ्रेंड्स, इस फाउंडेशन के शेड को गाइड करने से पहले मैं आपके लिए कुछ बेसिक चीज़ें लाई हूँ इस फाउंडेशन की जो आप लोग को पता होनी चाहिए अगर अगर आप इस फाउंडेशन के लिए इंटरेस्टेड हैं तो। तो ये जो Mamaearth का ग्लो सीरम फाउंडेशन है, इसकी जो एमआरपी है वो है like five double nine rupees, but आपको अंडर फाइव हंड्रेड रुपीज़ ये मिल जाएगी ऑन नायका, पर्पल, अमेजोन, क्योंकि इन सारी साइट्स पे चलती रहती हैं सेल, तो वहाँ पर आप जब जाओगे तो आपको बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में ये मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये जो Mamaearth का ग्लो सीरम फाउंडेशन है ये एक सीरम फाउंडेशन है। ये हमारी स्किन को एक डुई फिनिश देता है एंड मीडियम कवरेज है, ज़्यादा हाई कवरेज नहीं है एंड बहुत ही ईजीली ब्लेंड हो जाता है पूरी स्किन पे एंड हमारी स्किन को बहुत ही अच्छे से हाइड्रेट रखता है। अब बात कर लेते हैं इस फाउंडेशन की कंसिस्टेंसी की। तो जो इसकी कंसिस्टेंसी है वो ना ज़्यादा थिक है ना ज़्यादा रनी है, इन बिटवीन है। एंड फ्रेंड्स, ये जो फाउंडेशन है बहुत ही लाइट वेटेड फाउंडेशन है, आप इसे ऑल डे वियर कर सकते हैं और ये हैवी, बिल्कुल भी हैवी और केकी लुक नहीं देता है। तो फ्रेंड्स, ये थी कुछ इसकी बेसिक चीज़ें। तो अब बात कर लेते हैं इसके शेड्स की। इसके सेवन शेड्स अवेलेबल हैं जो कि देखा जाए तो बहुत ही कम है। तो मैं सारे के सारे शेड आपके साथ गाइड करूंगी ताकि आपको हेल्प मिल जाए कि आप अपने स्किन टोन के अकॉर्डिंग अपने राइट शेड का फाउंडेशन चूज कर सकें। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैं अपने हर वीडियो में कहती हूँ कि हम फाउंडेशन को बाय करने से पहले, उसके शेड्स को जानने से पहले हमें अपने स्किन टोन के बारे में जानना होगा, हमें अपने अंडरटोन के बारे में जानना होगा। और मैं अपने हर वीडियो में बहुत ही इलेबरेट करके ये सारी चीज़ें बताती हूँ, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको थोड़ा थोड़ा चीज़ें बताऊंगी एंड आपको डिटेल वीडियो देखना है तो उसका लिंक मैं आपको ऊपर I button also description box में दे दूंगी। आप वहाँ जाकर के वो वीडियो देखेंगे तो आपको पूरा अच्छे से डिटेल में समझ में आ जाएगा कि आपका अंडरटोन क्या होता है, आपका स्किन टोन क्या होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसमें भी मैं थोड़ा बहुत आपको नॉलेज दे देती हूँ कि जो फर्स्ट टाइम ये वाला वीडियो देख रहे हैं तो उनको कुछ बहुत समझ में आए। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हमारे स्किन टोन की। सो फ्रेंड्स, जो हमारा स्किन टोन होता है वो different type of skin tone होता है। बेसिकली हम लोग देख करके अपने स्किन टोन के बारे में जान सकते हैं कि हमारा स्किन टोन कैसा है, फेयर है, मीडियम है, लाइट है, डार्क है, डार्क मीडियम है, कैसा है, हम देख करके इसे बता सकते हैं। अब बात कर लेते हैं अंडरटोन की। तो अंडरटोन जो होती है वो हमारी स्किन के एक लेयर नीचे होती है, जैसा कि मैं अपने हर वीडियो में आपको बताती हूँ, और उसका टेक्सचर जो होता है वो दूर से हमारा झलक रहा होता है कि हमारा जो कि हमारा जो अंडर टोन है वो कैसा है। लाइक like, किसी किसी का अंडर टोन येलो होता है किसी का पिंक होता है किसी का न्यूट्रल होता है। तो इसे फाइंड आउट कैसे करते हैं इसके बहुत सारे तरीके हैं जो कि मैंने आपको बताया था लेकिन फ़िलहाल मैं आपको बता देती हूँ इसमें कि अगर आपके ऊपर गोल्डन ज्वेलरी ज़्यादा अच्छी लगती है तो आप येलो अंडरटोन के हैं एंड अगर आपके ऊपर सिल्वर ज्वेलरी ज़्यादा अच्छी लगती है तो आप पिंक यानी कि कूल अंडरटोन के हैं एंड अगर आप पर दोनों ही ज्वेलरी अच्छी लगती है तो आप न्यूट्रल अंडरटोन के हैं। एंड येलो अंडरटोन को वार्म अंडरटोन भी कहते हैं एंड जो पिंक अंडरटोन है उसको कूल अंडरटोन कहते हैं। तो चलिए अब मूव ऑन करते हैं हमारे शेड्स के ऊपर। सो, चलिए फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं इस फाउंडेशन के सेवन शेड्स की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं फेयर स्किन टोन वालों की। अगर आप फेयर स्किन टोन के हैं और अगर आपका कॉम्प्लेक्शन जो है वो पिंक अंडरटोन है यानी कि आपका टोन जो है वो अंडरटोन जो है वो पिंक है एंड आप वेरी फेयर स्किन टोन में आते हैं तो आप ले सकते हैं आइवरी ग्लो ज़ीरो वन। एंड ये जो शेड है ये बहुत ही ज़्यादा फेयर स्किन टोन वालों के लिए है एंड जो पिंक अंडरटोन में आते हैं ना थोड़ा सा पिंकिश टाइप के लगते हैं ये उनके लिए है। एंड अब बात कर लेते हैं सेकेंड फाउंडेशन शेड की जो कि है वेरी फेयर स्किन टोन वालों के लिए एंड प्लस येलो अंडरटोन वालों के लिए। तो अगर आप भी बहुत ही ज़्यादा फेयर कॉम्प्लेक्शन के हैं प्लस आपका येलो टोन है तो आप ले सकते हैं क्रीम ग्लो ज़ीरो टू। अब बात कर लेते हैं लाइट स्किन वालों की यानी कि लाइट टू मीडियम स्किन वालों की। अगर आप भी light to medium skin tone के हैं प्लस येलो अंडरटोन है आपका so you can go for sand glow zero four. ये लाइट स्किन टोन वाले जो होते हैं वो फेयर स्किन टोन से one shade you know darker होते हैं बट ये भी फेयर स्किन टोन में ही आते हैं। अब बात कर लेते हैं light to medium skin tone की प्लस न्यूट्रल अंडरटोन वालों की। तो अगर आप भी इस तरीके के हैं तो आप ले सकते हैं nude glow zero three. So friends अब बात कर लेते हैं medium to dark skin tone वालों की। तो अगर आप भी इनके बीच में आते हैं मतलब मीडियम टू मीडियम डार्क हैं प्लस अगर आप येलो अंडरटोन के हैं तो आप ले सकते हैं beige glow zero five. So friends again अगर आप medium to dark skin tone के हैं प्लस अगर आपका न्यूट्रल अंडरटोन है so you can go for almond glow zero six. So friends अब बात कर लेते हैं डीप स्किन की। तो इसके लिए केवल एक शेड ही अवेलेबल है। अगर आप डीप स्किन टोन के हैं प्लस अगर आप येलो अंडरटोन में आते हैं so you can go for toffee glow zero seven. ये इसका सबसे डार्क शेड है। लाइक अगर आप थोड़े से डार्क शेड में आते लेना चाहते हैं फाउंडेशन तो आप ये वाला बिल्कुल ले सकते हैं। सो या फ्रेंड्स ये थे सारे के सारे शेड्स, सेवन शेड्स जिसका मैंने रिव्यू आपके साथ शेयर किया है। होप कि आपके लिए थोड़ा बहुत भी हेल्पफुल रहा होगा ये वीडियो, और अगर थोड़ा बहुत भी हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय गाइस।